Bahubali Atiq Ahmed की पत्नी शाइस्ता परवीन आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इस दौरान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के ऊपर हमला बोलते हुए कहा कि क्षेत्रीय मंत्री ने मुख्यमंत्री को भ्रमित करके भूमिपूजन कराया। अगर क्षेत्रीय विधायक को गरीबों को आवाज़ देने का इतना ही शौक है, मैं उन्हें ज़मीन देती हूँ और उस ज़मीन को लेकर वह गरीब को आवाज़ देने का काम करें। जिस ज़मीन पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भूमिपूजन किया वह ज़मीन विवादित है। वह ज़मीन न तो मेरी है ना ही सरकारी संपत्ति है, लेकिन आने वाले समय में उस ज़मीन का रजिस्ट्री अपने नाम कराकर न्यायालय से लड़ाई लड़कर उस ज़मीन लेने का काम करेंगे। क्षेत्रीय विधायक ने जिस तरह से भ्रमित कर कर मुख्यमंत्री जी से नाजुल की ज़मीन बताकर उसमें शिलान्यास कराया है, या आने वाले समय में यह ज़मीन भाईजान की होगी और इसमें घर बनेगा, गरीबों के लिए ही घर बनेगा। Atiq Ahmed अभी जेल में बंद है, लेकिन आने वाले समय में न्यायालय की लड़ाई में न्याय होगा और वह निश्चित तौर से बाहर आएंगे। भूमिपूजन कराकर चुनावी स्टंट का जो दांव खेल भाजपा सरकार खेल रही है उसमें वह सफल नहीं होंगे। क्षेत्रीय विधायक सिद्धार्थनाथ सिंह ने मुख्यमंत्री को हकीकत नहीं बताया, बल्कि चुनाव जीतने के एक षड्यंत्र को उन्होंने जमीन का मोहरा बनाकर गरीबों को खींचने के लिए विवाद खड़ा कर दिया है। मैं इस ज़मीन को पाने के लिए न्यायालय जाऊंगी, न्यायालय के बाद सुप्रीम कोर्ट तक की इसकी लड़ाई लड़ूंगी।
विधायक जो हैं उनको बहुत शौक है गरीबों को देने के लिए, तो हम ये कह रहे हैं कि वो अपने पैसे से आएं, गरीबों को बना कर दें, तो हम अपनी पुश्तैनी ज़मीन भी देने को तैयार हैं। वो इस ज़मीनी नेता नहीं है। आपने भी भाइयों, मेरे बंधुओं, पत्रकारों, हमने जैसा कि कल टीवी पे देखा कि वहाँ के ये ज़मीनी नेता नहीं है, ज़मीनी विधायक ज़मीनी नेता नहीं है, और ये ज़मीनी नेता बनते हैं। ये तो दिल्ली में वो थे, यहाँ पे आके भाई बीजेपी की लहर थी, जीत गए। और यहाँ के ज़मीनी तो केशव मौर्य जी हैं, लेकिन केशव मौर्य जी ने भी एक अभी कुछ दिन पहले बयान दिया था उन्होंने कि लुंगी वालों का यहाँ सफाया हो गया है। आप बंधुओं बताइए, लुंगी वालों का सफाया हो गया है। तो जैसा कि कल हम टीवी पे देख रहे थे तो सारे थे वहाँ पे, मुख्यमंत्री जी के साथ थे, तो केशव मौर्य जी मुख्यमंत्री जी के साथ नहीं थे। मुख्यमंत्री जी भी लुंगी पहनते हैं, क्या मुख्यमंत्री जी लुंगी पहनते हैं इस वजह से नहीं आए? जैसा कि आप लोगों को जानकारी है और शायद आप लोग मौके पर मौजूद भी रहे होंगे, माननीय मुख्यमंत्री जी ने कल लूकरगंज में एक विवादित जमीन पर गरीबों के आवास के लिए भूमि पूजन करवाया गया है,
भैया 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 भाई
जिसे ये प्रचार किया गया कि ये जमीन श्री Atiq Ahmed के कब्जे में छुड़वाई गई है।
भैया भैया सामने से
आपको जानकारी देना है कि ये जमीन हम लोगों के करीबी श्री रफातुल्लाह और अच्छे भाई की जमीन है और उनके नाम रजिस्ट्री है, जो हाई कोर्ट में विवादित जमीन है।
सब चटाओ भाई। भाई क्या कर रहे हो यार? भैया हाँ। माइक आ रहा, मोबाइल आ रहा आपका यार।
हाई कोर्ट में इसको ये चल रही है, लेकिन इस बंगले का इस्तेमाल मेरे पति करते थे, खासतौर पे बंगले का चुनाव सामग्री रखने और कार्यकर्ताओं के रुकने के लिए इस बंगले का इस्तेमाल किया जाता था। क्षेत्रीय विधायक ने सस्ती लोकप्रियता हासिल करने के लिए माननीय मुख्यमंत्री जी को भ्रमित करके एक विवादित जगह का भूमिपूजन करवा दिया गया।
इंडिया न्यूज चेहरे पे आ रहा है भाई।
उक्त बंगला अदालत से रिलीज किया गया है और इस बंगले का विवाद हाईकोर्ट में वंचित है, जिसमें सरकार बाकायदा पार्टी है। प्रशासन ने इस बात को माननीय मुख्यमंत्री जी से छिपाया और चुनावी स्टंट के लिए ये नाटक किया। क्षेत्रीय विधायक जी को अगर गरीबों को आवास देने का शौक है तो हम उन्हें अपनी पुश्तैनी जमीन देते हैं, जो आए और उस पर गरीबों को आवास बनवा कर दें। हम लोग तो गरीबों को बसाए हुए थे। हमारे ऑफिस के सामने जो हम लोगों की पुरानी बिल्डिंग तोड़ी गई है, उसमें पचासों आदमी, पचासों गरीब रहा करते थे, पचासों घर उसमें गरीबें रहा करते थे, उसको बुलडोजर से तोड़ाया गया। अधिक गरीब परिवार मुफ्त में रहते थे, जिन्हें उजाड़ दिया गया। हमारा अपना मकान न गिरा होता तो हम सबको यही बसाते। क्षेत्रीय विधायक तो किसी को नहीं बसा पाएंगे, लेकिन श्री Atiq Ahmed के जेल से निकलने के बाद हमको बसाया जाएगा, सबको बसाया जाएगा। दरअसल बीजेपी के विधायकों में सबसे ज़्यादा क्षेत्रीय विधायक की हालत खस्ता है। अब की जमानत भी बचने की उम्मीद नहीं। पिछली बार ये कैसे जीते ये तो आप सबको मालूम है, जानते हैं। अपनी खस्ता हालत को सुधारने के लिए और ये दिखाने के लिए ये उन्होंने श्री Atiq Ahmed के बंगले पर बुलडोज़र चलवाया, उसमें गरीबों का आवास बनवाने की योजना बनाई है। उसका ये ख्वाब ही रहेगा। उनका ये चुनावी स्टंट कुछ काम नहीं आएगा। इस ज़मीन की लड़ाई को हम बहुत मजबूती से सुप्रीम कोर्ट तक लड़ेंगे और अब इस ज़मीन को रफात और अच्छे से हम अब अपने नाम करवाएंगे और इंशाअल्लाह जीतेंगे। क्षेत्रीय विधायक जी तो गरीबों से उन्हीं का पैसा लेकर उन्हें मकान देने की बात कर रहे हैं, जबकि वो किसी को मकान तो क्या शेड, 3 शेड नहीं दिला पाएंगे। लेकिन हम अपने गरीब भाइयों को, जिन्हें इस सरकार में Atiq Ahmed के नाम पर उजाड़ा गया है, उन्हें ज़रूर बसाएंगे, वो भी अपना पैसा खर्च करके।
मुख्यमंत्री को आप अपनी।